आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, अगर आप भी अपने फ़ोन से कॉल कर रहे हैं और आपको इस तरह की प्रॉब्लम आती है, आपका कॉल नहीं लगता है और यहाँ पर आपको शो होता है Mobile Network Not Available, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। तो आपको सबसे पहले इसे कट करना है, यानी कि इसे कैंसिल कर दीजिए। और अब यहाँ पर आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने हैं। तो सबसे पहला स्टेप है, अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। और सेटिंग्स को ओपन करने के बाद थर्ड या फिर फोर्थ नंबर पर एक ऑप्शन आ जाएगा SIM card and mobile network, तो इस पर आप टच कर दीजिए। अगर आपके फ़ोन में सिम कार्ड या फिर किसी और नाम से है तो आपको सिम कार्ड सेटिंग्स में ही आ जाना है अपने फ़ोन की। उसके बाद यहाँ पर जिस भी सिम से आपको ये प्रॉब्लम आती है उस सिम को सेलेक्ट कर लीजिए। जैसे कि यहाँ पर हमारी जियो की सिम से ये प्रॉब्लम आती है तो इस पर हम टच कर देते हैं। उसके बाद आप देख सकते हैं एक ऑप्शन आएगा आपके सामने एक्सेस पॉइंट नेम यानी कि एपीएन सेटिंग्स, इस पर आप टच कर दीजिए। उसके बाद आपको नीचे की तरफ एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट का या फिर रीसेट टू डिफ़ॉल्ट का, तो आप देख लीजिए। उसके बाद रीसेट पर टच कर दीजिए। यहाँ पर आपको शो होगा रिस्टोरिंग डिफ़ॉल्ट एपीएन सेटिंग्स, तो थोड़ा सा आपको वेट करना है और उसके बाद आप बैक आ जाइए। एक ऑप्शन आएगा प्रेफर्ड नेटवर्क टाइप या फिर नेटवर्क मोड, इस ऑप्शन पर आप टच करके ऊपर वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लीजिए, फोर जी या फिर प्रेफर एल टी ई, यानी कि जो भी आपके फ़ोन में फर्स्ट नंबर पर दे रखा है आप उसे सेलेक्ट कर लीजिए। एक ऑप्शन होगा वोल्टी इनेबल का, आपको इसे चालू कर देना है। उसके बाद आपको बैक आना है और अपने फ़ोन में डेटा रोमिंग चालू करनी है। डेटा रोमिंग पर आप टच कर दीजिए। उसके बाद इसे ऑलवेज़ पर सेलेक्ट कर लीजिए या फिर इसे ऑन कर दीजिए और उसके बाद बैक आ जाइए और यहाँ पर अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट या फिर रीबूट कर लीजिए और आपकी ये प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।